नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग वाक्य शुद्धिकरण के विषय में पढ़ेंगे। हिंदी में भी शुद्ध वाक्य लिखना बहुत ज़रूरी होता है, चाहे आप किसी भी तरह की परीक्षा में शामिल होते हों, एकेडमिक परीक्षाएँ हों, एलेवेंथ ट्वेल्थ की हों या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हों, हिंदी में वाक्य शुद्ध करना एक महत्वपूर्ण फैक्टर होता है। आप हिंदी में अगर शुद्ध वाक्य लिख नहीं पाएंगे तो एग्जाम में नंबर आना मुश्किल होता है। तो फिर ऐसा क्या करें कि हम परीक्षा में बिल्कुल शुद्ध शुद्ध लिख पाएँ? तो उसके लिए शुद्ध वाक्य लिखने के लिए प्रैक्टिस करना होता है, अभ्यास करना होता है। तो ठीक है, मेरे चैनल पे हमेशा इस तरह का वीडियो भी अपलोड होता रहता है, उसी कड़ी में एक वीडियो यह भी है। तो वाक्य शुद्धिकरण देखते हैं एक एक वाक्य और उसको हम लोग शुद्ध करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो आते हैं यहाँ पर। पहला वाक्य है, कदुए का खीर बना है। कदुए का खीर बना है, इसमें क्या गलत है आप बताइए, आप सोचिए, मैं बताता हूँ। तो कदुए का खीर, यह खीर है ना, यह स्त्रीलिंग है, तो कहा जाएगा कि इस वाक्य में लिंग संबंधी गड़बड़ी है, लिंग संबंधी अशुद्धि है। तो कदुए का खीर बना है यह नहीं होगा, होगा कदुए की खीर बनी है। की खीर, जब ये स्त्रीलिंग हो गई खीर तो ये बनी है। ठीक है, तो कदुए की खीर बनी है, यह शुद्ध वाक्य हुआ। वह पूजा की गीत गाती है। देखिए, गीत पुल्लिंग है, तो इस वाक्य में भी लिंग संबंधी गड़बड़ी है। तो वह पूजा का गीत गाती है, यह की यहाँ नहीं होगा, बल्कि उसकी जगह यहाँ होगा का। वह पूजा का गीत गाती है, क्योंकि गीत पुल्लिंग है। अगर गीत स्त्रीलिंग रहती तब हम उसको कहते कि वह की गीत गाती है, लेकिन चूंकि गीत पुल्लिंग है इसलिए वह पूजा का गीत गाती है। पालक की साग बनी है। देखिए तीसरा प्रश्न संख्या तीन, पालक की साग बनी है, तो यहाँ साग पुल्लिंग है, अर्थात इसमें भी लिंग संबंधी गड़बड़ी है। तो पालक का साग बना है, पालक का यह की नहीं, यहाँ करेंगे का, और यहाँ बनी को कर देंगे बना, ये बना। तो पालक का साग बना है, क्योंकि साग पुल्लिंग है, तो इस वाक्य में लिंग संबंधी गड़बड़ी है।
वह आपके शरण में आया। इसमें देखिए यहाँ शरण स्त्रीलिंग है तो वह आपकी शरण में आया, यह वाक्य का शुद्ध रूप होगा। आपके शरण में नहीं बल्कि वह आपकी शरण में आया। क्यों? क्योंकि शरण स्त्रीलिंग है। उसके नज़र में सब बराबर है, उसके नज़र में सब बराबर है, तो इसका शुद्ध रूप होगा उसकी नज़र में, नज़र स्त्रीलिंग है तो उसकी नज़र में सब, तो सब यहाँ ये बहुवचन है तो सब बराबर हैं, सब बराबर है। सब अगर एक वचन रहता तो है सही था, लेकिन सब चूंकि बहुवचन है इसलिए यहाँ हैं होगा। एक वचन में है और बहुवचन में हैं लिखा जाता है, इसलिए प्रश्न संख्या पाँच उसकी नज़र में सब बराबर हैं। ठीक, उसके बाद छठा प्रश्न, यह बिल्कुल नई पौधा है, यह बिल्कुल नया पौधा है, यह नया पौधा पुल्लिंग है इसलिए नया पौधा है। सिर में खुजलाहट हो रहा है, सिर में खुजलाहट हो रही है, क्योंकि खुजलाहट स्त्रीलिंग है इसलिए खुजलाहट हो रही है, हो रहा है गलत है। कल मेरी विद्यापीठ खुलेगी, विद्यापीठ पुल्लिंग होता है तो इसलिए यह होगा मेरा विद्यापीठ, ये मेरा विद्यापीठ खुलेगा। मेरे गांव में नहर खोदा गया, नहर स्त्रीलिंग है तो नहर खोदी गई। मेरे गांव में, समुद्र में, मतलब ये नौवां प्रश्न क्या होगा कि मेरे गांव में नहर खोदी गई। समुद्र में विशाल जल राशि होती है, इसमें बताइए समुद्र में विशाल जल राशि होती है। देखिए लगता तो ठीक ही है लेकिन इसमें गलत है। गलत इसमें क्या है? समुद्र में अथाह, विशाल नहीं, विशाल होता है साइज में, और जल राशि अथाह होती है, जल राशि विशाल नहीं होती, अथाह होती है। तो विशाल की जगह विशेषण संबंधी गड़बड़ी है इसमें, विशाल की जगह हम लोग लिखेंगे अथाह, अ था ह। तो समुद्र में विशाल नहीं, समुद्र में अथाह जल राशि होती है। मुझे केवल पाँच रुपए ही मिले। देखिए इसमें मुझे केवल पाँच रुपए ही मिले, केवल के साथ ही का कोई की ही की कोई आवश्यकता नहीं है। मुझे केवल पाँच रुपए मिले, केवल का मतलब ही वही है कि पाँच रुपए, तो मुझे केवल पाँच रुपए मिले ही नहीं होगा। और नहीं तो ऐसे भी लिख सकते हैं मुझे पाँच रुपए ही मिले, तो केवल नहीं होगा।
तो या तो केवल होगा या ही होगा, केवल और ही में से कोई एक ही होगा। तो मुझे केवल पाँच रुपए मिले या मुझे पाँच रुपए ही मिले, ऐसे लिखेंगे इसे। कृष्ण और कंस के बीच बहुत लड़ाई हुआ, तो कृष्ण और कंस के बीच बहुत लड़ाई हुई, ये हुआ नहीं हुई क्योंकि लड़ाई स्त्रीलिंग है। इसी प्रकार से प्रश्न संख्या तेरह, मैं घोड़ा पर चढ़ा हुआ था, मैं घोड़ा पर चढ़ा हुआ था, मैं घोड़ा पर चढ़ा हुआ था, घोड़ा पर चढ़ा हुआ था, इसमें कोई गलती नहीं है, बिल्कुल सही है। प्राचीन भारत समृद्धशाली था, समृद्ध था लिख सकते हैं, प्राचीन भारत समृद्ध था या समृद्धिशाली था। प्राचीन भारत समृद्ध था, सीधे समृद्ध लिख के छोड़ दीजिए, शाली हटा दीजिए तब भी सही हो गया, नहीं तो प्राचीन भारत समृद्धिशाली था। ठीक, समृद्ध क्या है? यह विशेषण है। भारत, प्राचीन भारत समृद्ध था, प्राचीन भारत समृद्धिशाली था। उनके सिर पर छाता है, उनके सिर के ऊपर छाता है। अगर सिर में सटा रहता तब यह वाक्य सही था, लेकिन सिर के ऊपर रहता है ना, तो उनके सिर के ऊपर छाता है, सिर पर छाता है नहीं, बल्कि उनके सिर के ऊपर छाता है। छात्रों को छात्रवृत्ति मिली, देखिए छात्रों को छात्रवृत्ति मिली, अगर एक छात्र रहता तो यह वाक्य सही था, लेकिन छात्रों बहुवचन है, छात्रों को छात्रवृत्तियाँ, इसमें यहाँ जोड़िए, यहाँ छात्रवृत्तियाँ, क्योंकि एक को छात्रवृत्ति और एक से ज़्यादा को छात्रवृत्तियाँ, छात्रवृत्तियाँ मिली, यहाँ चंद, यहाँ अनुस्वार, छात्रों को छात्रवृत्तियाँ मिली। बच्चों की आँखों से आँसू बहने लगा, तो बच्चों की आँखों से आँसू, आँसू पुल्लिंग होता है और बहुवचन होता है, तो आँसू बहने लगे, लगा नहीं, ठीक है, तो आँसू बहने लगे क्योंकि आँसू पुल्लिंग बहुवचन, तो बहने लगे, आँसू बहने लगा नहीं, एक आँसू नहीं, आँसू बहने लगे, जब भी बहेंगे तो दोनों आँखों से, तो बच्चों की आँखों से आँसू बहने लगे। पूरा का पूरा मिला, देखिए बोलने में लोग बोलता है पूरा का पूरा, लेकिन ये गलत है, इसको बोलना है पूरे का पूरा मिला। जब कोई चीज़ पूरा का पूरा आपको मिल गया, संपूर्ण संपूर्ण मिल गया आपको, समूचा मिल गया, तो बोलेंगे कि मुझे वह पूरे का पूरा मिला, पूरे का पूरा मिला। एक, एक इसको करेंगे पूरे, ठीक है, और ये करेंगे पूरा, तो पूरा का पूरा मिला गलत है, पूरे, पू र पर एकले, तो पूरे, पूरे का पूरा मिला, पूरे का पूरा मिला, पूरा का पूरा मिला गलत, पूरे का पूरा मिला। केवल एक ही आदमी आया, इसमें देखिए ये आप ठीक कर सकते हैं, केवल एक ही आदमी आया, तो इसमें से केवल रखिए या ही रखिए, कोई एक इसमें से, दोनों नहीं। केवल एक आदमी आया, यह वाक्य सही है, और नहीं तो एक ही आदमी आया, या तो लिखिए एक ही आदमी आया तब सही है, या केवल एक आदमी आया। वह गुणवान स्त्री है, देखिए गुणवान पुरुष है, स्त्री है तो गुणवती, गुण व त दीर्घिकार, ये गुणवान न हटा करके इसकी जगह पर लिखिए ती, गुणवती, व का आकार भी हट जाएगा, गुणवती, गुणवती, ये गुणवान नहीं गुणवती, गुणवती स्त्री है। तो इस प्रकार से ये बीस प्रश्नों को मैंने शुद्ध किया। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। प्लीज़ मेरे चैनल को देखते रहिए और इसके बाद फिर से एक वीडियो आएगा, इंतज़ार कीजिए। Thank you for viewing, have a nice day.